नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल कथा और पूजन में। वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आज हम चर्चा करेंगे जगन्नाथ मंदिर और उससे जुड़े हुए कुछ रहस्यों के बारे में, जिन्हें आज तक विज्ञान भी खोज नहीं पाया है। जगन्नाथ मंदिर की स्थापना मालवा के राजा इंद्रद्युम्न ने कराई थी। पौराणिक कथाओं के अनुसार राजा को एक बार सपने में भगवान जगन्नाथ ने दर्शन दिए और अपनी मूर्ति को नीलीचल पर्वत की गुफा से ढूँढने और मूर्ति को एक मंदिर बनवाकर स्थापित करने को कहा। 800 साल से भी ज़्यादा पुराने इस पवित्र मंदिर में आज भी ऐसे कई रहस्य हैं जिनके आगे वैज्ञानिक भी हाथ जोड़ गए हैं। मंदिर का ध्वज हमेशा हवा से विपरीत क्यों लहराता है? मंदिर की रसोई में खाना कभी कम क्यों नहीं पड़ता? मंदिर की शिखर पे हमेशा छाया क्यों अदृश्य रहती है? कोई भी पक्षी मंदिर के प्रांगण में क्यों नहीं आता? इन सब के बारे में जानने के लिए वीडियो के अंत तक अवश्य बने रहें। बद्रीनाथ धाम को जहां जगत के पालनहार भगवान विष्णु का आठवां वैकुंठ माना जाता है, वहीं जगन्नाथ धाम को भी धरती के वैकुंठ स्वरूप माना गया है। 214 फीट ऊंचे इस मंदिर की परछाई आज तक किसी ने नहीं देखी। भगवान जगन्नाथ मंदिर के ऊपरी हिस्से विज्ञान के नियम को चुनौती देते हैं। जो चीज़ दुनिया में है उसी के परछाई नहीं बनती। यहाँ मंदिर के शिखर की छाया हमेशा अदृश्य ही रहती है। ऐसा क्यों होता है? इसके ऊपर कई वैज्ञानिकों ने खोज की, लेकिन किसी को भी इसका जवाब नहीं मिला। भगवान जगन्नाथ मंदिर में जो रसोई है वो दुनिया की सबसे बड़ी रसोई मानी जाती है। यहाँ जो भी प्रसाद बनता है उसे मिट्टी के बर्तन में ही बनाया जाता है, लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि बर्तन के ऊपर बर्तन रखकर आप कितनी भी ऊंचाई करके प्रसाद बनाएं, लेकिन ये प्रसाद ऊपर से नीचे पकता है, ना कि नीचे से ऊपर की ओर। तो विज्ञान यहाँ भी फेल हो जाती है कि आग के संपर्क में आने वाली जो चीज़ सबसे दूर है वो सबसे पहले कैसे प्रभावित होती है, कैसे बन जाती है। कहते हैं साक्षात भगवान इस प्रसाद को अपने भक्तों के लिए बनाते हैं। दिन में कितने लाखों भक्त क्यों ना आ जाएं, ये प्रसाद कभी कम नहीं पड़ता। और जैसे ही मंदिर के कपाट बंद होने का समय आता है, प्रसाद अपने आप ही खत्म हो जाता है। यानी आज तक इस मंदिर में बने प्रसाद का एक भी कण बर्बाद नहीं हुआ है। मंदिर के सबसे ऊपरी हिस्से का एक ध्वज लहराता है जिसे हर दिन बदला जाता है और कहते हैं कि अगर किसी भी दिन ये ध्वज नहीं बदला गया तो ये मंदिर अगले 18 सालों में बंद हो जाएगा। ध्वज से जुड़ा रहस्य ये है कि ये हमेशा हवा के विपरीत दिशा में ही लहराता है।
मंदिर के शिखर पर एक सुदर्शन चक्र भी है। कहा जाता है कि पुरी के किसी भी कोने से अगर इस सुदर्शन चक्र को देखा जाए तो उसका मुंह आपको अपनी तरफ ही नजर आता है। भगवान जगन्नाथ के मंदिर के ऊपर से आज तक कोई भी हवाई जहाज या पक्षी नहीं उड़ा है। ऐसा क्यों है? मंदिर के पास आते ही किसी भी हवाई जहाज या पक्षी की दिशा ही बदल जाती है, ये रहस्य ही है। किसी भी मंदिर में आपको पक्षियों की कमी नहीं दिखाई देगी, लेकिन ये एकमात्र ऐसा मंदिर है जहाँ कभी पक्षी नजर नहीं आते। हिंदू धर्म के हिसाब से चार धाम बद्रीनाथ, द्वारिका, रामेश्वरम और पुरी है। ऐसी मान्यता है कि भगवान विष्णु जब चारों धाम पर बसे तो सबसे पहले बद्रीनाथ गए, वहां उन्होंने स्नान किया। इसके बाद वो गुजरात के द्वारिका गए, वहां उन्होंने कपड़े बदले। द्वारिका के बाद उड़ीसा के पुरी में उन्होंने भोजन किया और अंत में तमिलनाडु के रामेश्वरम में विश्राम किया। पुरी में भगवान श्री जगन्नाथ का मंदिर है, जहां भगवान जगन्नाथ, उनके भाई बालभद्र और बहन सुभद्रा की काठ की मूर्तियां हैं। इन मूर्तियों को हर बारह साल में बदलने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। यही नहीं, जिस समय ये मूर्तियां बदली जाती है पूरे शहर की बिजली बंद कर दी जाती है और हर जगह अंधेरा कर दिया जाता है, जिससे मूर्तियों को बदलने की प्रक्रिया को गोपनीय रखा जा सके। और मूर्तियों को बदलते समय केवल एक मुख्य पुजारी ही वहां मौजूद होता है और उनकी आंखों पर भी पट्टी बांधी जाती है। तो दोस्तों, ऐसी ही रोचनीय कथाओं को सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ बने रहें। राधे राधे।